नमस्कार, एक और नया वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को nirala construction के माध्यम से एक बहुत ही प्यारा सा बनता हुआ घर का अब तक का जब पूरा काम किया गया है इसके बारे में बताने वाला हूँ। साथ में इस घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपये का खर्चा आया है इसके बारे में बता दूंगा। अगर आप भी अपने बनने वाले घर के लिए प्लानिंग कर रहे हो या फिर घर बनवा रहे हो, आपको अंदाज़ा चलेगा घर का plaster tak का काम करवाने में कितना आपका खर्चा है वो आ सकता है। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बनते हुए घर का साइज़ का, क्योंकि अगर आप साइज़ जान लेते हो तो आपके लिए काम और भी आसान हो जाता है। अपने बनने वाले घर के लिए कैसे काम करवाना है और कितना का खर्चा आएगा इसके बारे में आज जानना आपके लिए और भी ज़्यादा ईजी हो जाता है। तो चलिए पहले साइज़ को जानते हैं फीट में कि आखिर कितना फीट चौड़ा है। तो इस घर को 32 फीट बाई 45 फीट में बनाया जा रहा है, जहां पे 45 फीट का फ्रंट व्यू और 32 फीट का साइड व्यू आपको देखने को मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, 45 फीट बाई 32 फीट। इस घर का पैरापेट वाल का बात कर लिया जाए, साइड की तरफ बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा काम नहीं किया गया है। इसके साथ साथ नीचे में देखेगा तो यहाँ पे बीट डिजाइन का काम है वो किया गया है, जिसे हम लोग आम भाषा में स्प्रिंग भी बोलते हैं। आप इजीली यहाँ पे देख पा रहे हो। चलते हैं फ्रंट की तरफ। फ्रंट की तरफ आपको एक सुंदर सा पोर्टिको का काम भी किया गया है, इसके बारे में भी आप लोग को बताना चाहता हूँ, दिखाना चाहता हूँ। हालांकि घर के अंदर भी चलेंगे, देखेंगे किस तरीके से काम है वो किया गया। वहाँ से मेन एंट्रेंस है और यहाँ पे लगभग 13 फीट बाई 11 फीट के आसपास का साइज़ का यहाँ पे सामने की तरफ पोर्टिको का निर्माण भी किया गया है, जहाँ पे दो सर्कुलर शेप का कॉलम भी आप इजीली यहाँ पे देख पा रहे हो। ये देखिए कुछ इस तरीके से काम है वो किया गया है। इसके साथ साथ सामने की तरफ आर्क शेप का काम किया गया है, ये आप देख सकते हो। आर्क बनाने से घर का लुक है वो कई गुना तक बढ़ जाता है। इसके साथ साथ अगर आप देखिएगा तो घर का जो खिड़की है यहाँ पे भी कुछ अलग टाइप से काम किया गया है और बिल्कुल सही जगह पे रखा गया है। जी हाँ दोस्तों, बीच में पोर्टिको और साइड में दोनों तरफ से देखिएगा तो सपोर्ट के लिए यहाँ पे विंडो का काम है वो किया गया है। हालांकि नज़दीक से भी आपको दिखाऊंगा। देखिए इस तरीके से स्लोप डिजाइन के साथ साथ आर्क शेप का काम भी यहाँ पे किया गया है। टेन एम एम का सरिया के साथ में यहाँ पे ग्रिल का काम है वो किया गया है। इजीली आप यहाँ पे देख पा रहे हो। घर के अंदर भी चलेंगे, देखेंगे किस तरीके से काम किया गया है। यहाँ पे लगभग साढ़े चार फीट बाई सात फीट के आसपास का साइज़ का आपको इस घर के लिए मिल जाता है मेन डोर। और इसके ऊपर वाला हिस्सा में देखिएगा तो आर्क शेप का प्रयोग भी किया गया। ये सात फीट यहाँ तक हो गया, उसके बाद में फिर आर्क शेप का काम है वो किया गया है। उधर भी एक विंडो आप इस तरीके से देख पा रहे हो, इधर भी एक विंडो सपोर्ट के लिए। चलिए अंदर चलते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से काम है वो किया जा रहा है और किया गया है। तो देखिए यहाँ पे घुसने के साथ ही हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। दाहिने तरफ में आपको मिल जाता है इस घर के लिए किचन। काम plaster tak ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, आप इजीली यहाँ पे देख सकते हो। ये किचन हो गया, फिर दाहिने साइड ही यहाँ पे रूम, फिर उधर कॉर्नर पे भी रूम आपको देखने को मिलता है। यहाँ मतलब यहाँ पे आपको दो रूम देखने को मिलता है इस साइड में। ये देखिए कुछ इस तरीके से पहला रूम है, वार्डरोब वगैरह भी कॉर्नर पे बनाया जा रहा है। इसके साथ साथ आप देखेंगे तो ये दूसरा रूम है और इसके साथ साथ फिर सामने की तरफ भी एक रूम है, उधर भी आपको एक रूम मिलता है। यहाँ पे आपको हो गया सीढ़ी, इसी में एग्जिट डोर भी दिया गया है। इसके साथ साथ इस कॉर्नर पर भी आपको रूम देखने को मिल जाता है। टोटल पाँच बेडरूम के साथ बनाया जा रहा है। एक बार फिर से आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से इसका काम है वो किया गया। वहाँ से आप घर में एंटर करते हो, हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया यहाँ पे रखा गया है, उधर आपका किचन है, यहाँ पे आपका पहला रूम है। इसके साथ साथ आप उधर भी देख सकते हो, उधर भी दूसरा रूम है और इधर भी एक रूम है, उधर भी रूम है। उसके साथ साथ टोटल पाँच रूम के साथ में hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ में सीढ़ी का काम यहाँ पे किया जा रहा है। इजीली आप इस तरीके से देख रहे हो। दोस्तों आपको पता ही है कि घर का फर्श का काम करवाने में बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, लेकिन यहाँ पे अभी इसको फिनिश नहीं किया गया है। यहाँ पे सिर्फ ढलाई के साथ में काम करके रोक दिया गया है। आने वाले दिन में टाइल्स वगैरह का यूज़ किया जाएगा, उसके बाद फिर से आप लोग को अपडेट दूंगा। अब तक जो काम किया गया है सिर्फ इसी के बारे में आप लोग को बता रहा हूँ, जो खर्चा होगा इसी के बारे में अभी आप, अभी आप लोग को बताने वाला हूँ। तो plaster tak कंप्लीट ये घर है वो हो चुका है। काम मैंने आपको बाहर से भी दिखाया, अंदर से भी दिखाया। और इसके साथ साथ कॉलम का बात कर लिया जाए तो लगभग 16 से 18 कॉलम के साथ इस घर को बनाया जा रहा है। सारा कॉलम 9 इंच बाई 9 इंच का है, जिसमें 12 एम एम का चार सिरे का इस्तेमाल भी किया गया है। तो देखिए इस तरीके से इस घर का काम आप देख पा रहे हो। डिफरेंट एंगल से भी आपको दिखा देता हूँ, दूसरे साइड से भी, ताकि आप लोग को और भी ज़्यादा आइडिया है वो मिल जाए। इधर देखिए सीढ़ी का जो डिज़ाइन है, हेडर रूम है, उसका काम आप देख सकते हो। जो भी विंडो है घर का, प्रत्येक विंडो को इसी तरीके से बनाया गया है, आसानी के साथ आप देख सकते हो। कर लीजिए कि आखिर इस घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपये का खर्चा लगा है, तो मैं आपको बता दूं कि इस घर का नक्शा बनवाने से लेकर अब तक का जो टोटल काम आप देख पा रहे हो, plaster tak का काम, पूरा काम करवाने में अब तक लेबर cost के साथ साथ मटेरियल cost को इंक्लूड करते हुए इस घर के मालिक और ठेकेदार के अनुसार लगभग 17 लाख के आसपास में खर्चा है वो आ चुका है। याद रहे ये एक बड़ा साइज़ का बनता हुआ घर है। सामने की तरफ पोर्टिको का इस्तेमाल भी किया गया है। प्रत्येक विंडो में थोड़ा ज़्यादा पैसा खर्चा करते हुए इसका लुक को इन्हेंस करने का काम भी किया जा रहा है। जैसे जैसे अपडेट, जैसे जैसे घर कंप्लीट होगा वैसे मैं आप लोग के लिए अपडेट लाऊंगा किस तरीके से कंप्लीट किया गया और फिनिशिंग तक कितना रुपया लगा, कलर वगैरह का सारा वीडियो आने वाला है। बहुत जल्दी आएगा सारा वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।